हेलो एवरिवर्ण माइनम इस उसामा मुबारक और कैसे हैं आप सब लोग चलिए मैं आपको थोड़ा कॉंसिटूशन के बारे में बताता हूं इंडिन कॉंसिटूशन पर हमारी एक सीरीज स्टार्ट होने वाली है जिसमें हम जो बहुत ही इंपोर्टन कॉंसेप्स हैं उन पर चर्चा करेंगे और फर्दर हमारी जो वीडियो जाएंगे उन पर भी हम सारे मर्केंटाइल लों और मेजर लोस को कवर करेंगे और कॉंसिटूशन फॉर में अट लीस्स इस लाइक और मोर लाइक ए क्योंकि कॉंसिटूशन को बहुत हार टच होके हमें पढ़ना पड़ता है जब तक हम उसके लिए पैसेनेट फील नहीं करेंगे तब तक हम उसको अच्छे से जानेंगे नहीं उसकी रूह तक नहीं कहुंचेंगे क्योंकि हमें इस तरह से उसको जानना होगा कॉंस्टू कर करने जा रहे हैं उसे स्टार्ट करने से पहले हम कुछ चीज़े समझ लेते हैं कि इंडिन कॉंसिटूशन इस नॉट आ बोक और सब्जेक्ट इस नॉट कंफाइंड और लेमिटेट तो अजस्ट बोक अनले हमें यह देखना है कि यह जरनी है फ्रॉम 1947 तिल डेट और हम कॉंस बैर्वबारी केस आंतोर पर इस केस को एक केस ही बोला जाता है बट इड़वरेंस केबारे में आपको बता देता हूं Article 143 of Indian Constitution talks about presidential reference तो Article 143 में बात होती है Power of President to consult Supreme Court हाला कि इसको ये भी कहा जाता है कि एक advisory jurisdiction है Supreme Court का बट लिखा हुआ ये है Power of President to consult Supreme Court on a substantial question of law So substantial question of law इसको देख लेते हैं substantial question of law क्या होता है Substantial question of law Substantial question of law एक ऐसा question होता है जिस पर Supreme Court ने पहले कर भी कोई clearance नहीं दिया है किसी case में उसको clear नहीं किया है और पहली बार Supreme Court उससे रूबरू हो रहा है कि इस question of law पे क्या clearance दिया जाए इसको हम थोड़ा होल्ड पे डालते हैं इसको बाद में connect करेंगे तो जब इंडिया डिवाइड हुआ था इंडिया पाकिस्तान दोनेशन बने थे उस टाइम पर बहुत सारे बार्डर्स को डिवाइड किया था तो इंग्लेंड से सर स्रिल रैड किलिफ जो थे उन्होंने इन बार्डर्स को डिवाइड किया था और बड़ा ही और तरीके से डिवाइड किया था बड़ा ही एपसर तरीके से डिवाइड किया था आप सुनेंगे तो आपको बहुत अश्रह लगेगा वो physically जाए बिना उन बॉर्डर्स पर उन्होंने उन बॉर्डर्स को define कर दिया उनको outdated maps दिये गए outdated maps जब उनको दिये गए तो जो present contemporary situation थी वहाँ पर जो बॉर्डर्स जिस तरह से थे महाँ पर reverse थी, legs थे, थानास थे तो उन maps से वो relate नहीं कर रहे थे फिर उन maps पर उन्होंने थाने के according line जो कर दी मैं आपको बता देता हूँ suppose करिए जैसे ये एक border है ये पाकिस्तान है और ये हमारा इंडिया है अब इंडिया पाकिस्तान के border को divide करने के लिए हमें जाना पड़ेगा वहाँ देखना पड़ेगा कि कौन सी हद इंडिया की है कौन से schools, कौन से lakes, कौन से rivers इंडिया में आ रहे हैं और कौन से infrastructure पाकिस्तान में आ रहे हैं कुछ-कुछ घर भी बीच में आई ऐस तरह से तो अब suppose कर ये कोई इनसान जिसका घर इस लाइन पर बिलकुल ऐस तरह से आ रहा है उसका आधा पार्ट पाकिस्तान में है आधा इंडिया में है और आप ये देखिए कि जब ये इनसान इस घर में रह रहा है, suppose कर ये bedroom है, being room में रहते हुए जब वह सो रहा है तो वह इंडिया में है और जब वह वाश्रूम के लिए जाता है इधर की साइट जाता है अपने घर में तो पाकिस्तान में पहुच जाता है तो इस तरह की बहुत सारी complexities उन maps को design करते वक्त आई थे Sir Red, Cyril Redcliffe ने उसको sure नहीं किया कि वो सही कर रहे हैं गलत कर रहे हैं तो शुरू में जब 1947 में division हुआ तो ये objection पाकिस्तान ने नहीं उठाया पाकिस्तान ने कोई possession claim नहीं किया था पाकिस्तान ने अपना possession claim किया और कहा कि ये जो बैरुबारी जगा है ये जो गाओं है बॉर्डर के उपर ये जो बैरिबारी जगा है वो बैरुबारी पाकिस्तान का पार्ट है क्योंकि उसका पाकिस्तान की साइड आता है ये जा लेते हैं ये बैरुबारी कि सेरिया में पढ़ता है अब जब मैं आपसे पाकिस्तान की बात कर रहा हूं तो आप समझ रहे होंगे कि ये इंडिया का नक्षा है और ये वाला पाकिस्तान है हम इसकी बात नहीं कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं जो हमारा बंगल वाला पार्ट था वेस्ट बंगल जब इंडिया पाकिस्तान का डिविजन हुआ तो जो इस्ट पाकिस्तान के शेर में आया इस्ट पाकिस्तान में ये जगा थी बैरुबारी ये गाउं था वेस्ट बंगाल के लिए तो वेस्ट बंगाल की गौर्णमेंट यो थी उन्होंने अपने लेजिस्लिटिव एसेमली महुत डिजॉलुशन पास करे कि ये हमारी जगा है पाकिस्तान का कोई क्लेम नहीं है इस पर तो ये डिस्प्यूट एराइज हो गया अब एज़ा लॉस्ट थीडेंट हम ये जनने की कोशिश करेंगे कि ठीक है ही एक पॉलिटिकल सिनेरियो चल रहा था हर स्टेट गवर्मेंट जैसे वेस्ट बंगॉल की थी गवर्मेंट ऑफ इंडिया थी अपने अपने पेश लड़ा रहे थे बात कर रहे थे कि हमारा क्लेम इस तरह से रहेगा पाकिस्तान कहा रहा था हमारा क्लेम रहेगा कि जब हम बॉर्डर करते हैं इस पे बाद में आते हैं पहले हम देख लेते हैं कि आर्टिकल्स क्या कहते हैं कंसिक्राइब कॉंस्टिक्रेश हमारे विदिन इंडिया जबभी हमें बॉर्डरस इंक्रीज करने होते हैं डिम कि कोई भी गवर्नमेंट कर देती है बट क्योंकि हमारे प्रेजिडेंट साब जो है वो एक एक एक्जेक्टिव के पार्ट है फाइनल एसेंट हो नहीं देनी होती है बिल पर एक्ट बनने के लिए तो प्रेजिडेंट को लगा यार यह सबस्टेंशल कोश्चन ओफ लॉव है क्या हम ऐसा कर सकते हैं आर्टिकल 3 के अंदर क्या हम थोड़ा सा पारट जो भी पाकिसान को कि दे सकते हैं आर्टिकल द्यसंत मौर्ड हम ही का इस पर यह कहा देखे आर्टिकल 3 जो है वह विदिन गा currency बात करता है आर्टिकल 3 विदिन दर स्टेट बात करता है सपोस्करी के मद्य प्रितेश को कोई टेरिट्री अक्वैर करनी है अपने नेबरिंग इस्टेट के तो आटिकल 3 में हो जाएगा आर्टिकल 3 बात करता है विदिन इंडिया जो बॉर्डर्स विदिन इंडिया है उनको ही आप डिमिनेश इंक्रीज और एक्क्वैर कर सकते हैं बट जब बात आती है सीड अवे करने की आप अपनी इंडियन टेरिट्री से एक पार दूसी फॉरिंड कंट्री को देना चाहते ह आपको कॉंस्टिटूशन में एमेंड करना पड़े तक सब्सक्राइब के साथ अंडर आर्टिकल 368 वह एमेंडमेंट होगा तो यह पेच फसरा अच्छा अब यह देखते हैं कि यह जो हमारा प्रेजिडेंशल रेफरेंस है यह प्रेजिडेंशल रेफरेंस बोरो कहां से क ही नहीं पहले फेडरल कोड हुआ करता तो फेडरल कोड इस सेक्शन से एंपावर होकर एक प्रेजिडेंशल रेफरेंस करेट करता था अब जब हमारा इंडिपेंडेंस हुआ और एक नया कॉंस्टिटूशन हमारी कॉंस्टिट इसबलीम ने क्रेट किया तो ऑर्टिकल 143 आर्टिकल 143 को हमने प्रेजिडेंशिल रैफ्रेंस के फॉर्म में डाला तो प्रेज़िडिंशिडेंस आमने एक कोशन दो करी लिये थे स्प्रेम कोट से सब्सेंशिल कोशन सब्सक्राइब कर सकते हैं आप सीड अवे कर सकते हैं तो बड़ा पेश लड़ा इस पर अच्छा था क्या कि यह जो होना था सीड अवे जो होना था जो टेरिटर हमें दूसरे कंट्री को दे नहीं थी तो उसके लिए एक एग्रिमेंट हुआ था वो एग्रिमेंट हुआ था पाकिस्तान के प्राइम मिंस्टर जो फिरोज नून साहब थी उनके बीच और जव्ठालन नहरू जो हमारे फस्ट इसको कहते हैं नहरू नून एग्रिमेंट अच्छा नहरू नून एग्रिमेंट तो हो गया उन्होंने डिसाइड कर लिया कि बही कि आप इस agreement को enforce करने के लिए आप 9th amendment करिए जो अंडर आर्टिकल 368 हो जब 360 आर्टिकल जो है हमारा 9th amendment डालेगा constitution के अंदर तो वो amendment first schedule के अंदर changes कर देगा क्या change करेगा first schedule बात करता है states और उसके territorial jurisdiction के तो first schedule में हम ये add कर सकते हैं अंडर आर्टिकल 368 के such and such area like बैरुबारी area is a part of Pakistan तो Supreme Court ने में clear stand दिया और government ने भी माना और इसके तहत वो agreement जो नून सहाब और जवालना नहरू के बीच था वो enforce कर दिया गया तो हमें ये देखना है कि जो री बैरुबारी case है उसके general background तो हमने समझ लिया कि ये land dispute था land dispute था फिर हमने substantial question of law भी देखा Supreme Court ने कैसे clarity दी पर हमने ये भी देखा कि article 143 का uses में कैसे हुआ है उसके बाद हमने देख लिया कि 9th amendment को ultimately उसमें amendment कर दिया गया एड कर दिया गया first schedule के अंदर और बैरुबारी जो पाहट है पाकिस्तान को दे दिया गया तो आपको ये सुनकर ये पूरा concept लगा होगा कि इसमें बहुत सारे legal clauses आए जैसे 143 है 368 है article 3 है तो ये clause क्योंकि इसमें involved थे कि इसमें तो हमने explain करें हाला कि 368 और 143 इस पर अलग से class लगाएंगे उसको पूरा एक explain और elaborate किया जाएगा और वो एक अलग story है बहुत बड़ी story है बहुत important है class के लिए तो हम अब इसको यही पर finish करते हैं बैरुबारी case आप दुबारा रवाइस करी है और इन pointers को लिख लेजिए बहुत important clauses है जो 斯 के से pakai try to fix our video and stay tuned with us in the next 1st class we will be covering a topic that is Article 12 of part third fundamental rights of Indian constitution please like share and subscribe